101 किलो सोना 11 करोड़ का मुकुट, राम मंदिर के लिए दिल खोल कर दिया गया दान। जानिए कौन है ये दानवीर। 500 साल की लंबी प्रतीक्षा के बाद आखिरकार वो समय आ गया जब राम मंदिर का सपना साकार हुआ है। श्रद्धालु दिल खोलकर राम मंदिर में दान कर रहे हैं। इसके अलावा देश के कई अरबपति कारोबारियों से लेकर सेलिब्रिटी और साधु संत तक ने भी खूब सहयोग दिया है। किसी ने रामलला को करोड़ों रुपए भेंट किए तो किसी ने सैकड़ों किलो सोना दान दिया। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि राम मंदिर के लिए सबसे ज़्यादा दान किसने दिया? अब अगर आप भी यही सोच रहे हैं कि अंबानी, अडानी या टाटा है तो आप गलत हैं। राम मंदिर के लिए सबसे ज़्यादा दान अगर किसी ने किया है तो वो है सूरत के रहने वाले कारोबारी, जिन्होंने पूरा 101 किलो सोना दान किया है। हम बात कर रहे हैं बिज़नेस टाइकून दिलीप कुमार वीलाखी के बारे में, जो बहुत बड़े हीरा कारोबारी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिलीप कुमार ने ही राम मंदिर को 101 किलो सोना दान दिया है। बताया जा रहा है कि सोने का इस्तेमाल गर्भगृह और स्तंभ आदि बनाने में किया गया है। आप शायद ये बात ना जानते हो कि भव्य राम मंदिर में कई ऐसी चीज़ें हैं जिन पर सोने की परत चढ़ाई गई है। रामलला के सिंहासन से लेकर उनकी चरण पादुकाओं तक में सोने की चमक दिखेगी। इसके अलावा गर्भगृह में जो दरवाजे हैं, उन पर भी सोने से उकेरी कलाकारी देखी जा सकती है। साथ ही रामलला के हाथों में जो धनुष बाण है, वो भी सोने से ही बना है। मौजूदा वक्त में सोने की कीमत करीबन सिक्सटी एट थाउज़ेंड रुपए प्रति दस ग्राम है। यानी इस कीमत के हिसाब से देखा जाए तो एक किलो सोने की कीमत करीबन 68 लाख रुपीस हुई और कुल 101 किलो सोने की कीमत करीबन 68 करोड़ रुपए हो गई। इसका मतलब है कि लाखी परिवार ने रामलला को अड़सठ करोड़ रुपए का दान दिया है। उनके बाद नाम आता है कथावाचक और आध्यात्मिक गुरु मोरारी बापू का, जिन्होंने राम मंदिर के लिए ग्यारह दशमलव तीन करोड़ रुपए का दान दिया। राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पूरा अंबानी परिवार भी शामिल हुआ था। रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन मुकेश अंबानी, उनकी पत्नी नीता अंबानी, बेटे आकाश अंबानी और उनकी पत्नी श्लोका, अपनी होने वाली पत्नी राधिका मर्चेंट के साथ अनंत अंबानी और मुकेश अंबानी की बेटी ईशा अंबानी ने अपने पति आनंद पिरामल के साथ इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया था। इस दौरान सभी लोग पारंपरिक लिबास में बड़े ही खूबसूरत नज़र आए। वैसे दान देने के मामले में अंबानी परिवार भी कहाँ पीछे रहने वाले में से एक है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मुकेश अंबानी ने अयोध्या के राम मंदिर ट्रस्ट को दो दशमलव इक्यावन करोड़ रुपए का दान दिया है। सूरत के एक और कारोबारी मुकेश पटेल ने भी भगवान राम के लिए दिल खोलकर दान दिया है। उन्होंने राम लला के लिए ग्यारह करोड़ रुपए का एक बेहद खास मुकुट भेंट किया है। ये मुकुट पूरी तरह से स्वर्ण से बना है, जिसमें करीबन चार किलो सोना है। साथ ही इसमें हीरे से लेकर और भी कई कीमती पत्थर जड़े हुए हैं। साथ ही राम मंदिर निर्माण के लिए गुजरात के एक और हीरा कारोबारी गोविंद भाई ढोलकिया ने भी ग्यारह करोड़ रुपए का दान दिया है। गोविंद भाई ढोलकिया डायमंड कंपनी श्री राम कृष्णा एक्सपोर्ट्स के मालिक हैं। देश और दुनिया के कई मंदिरों ने भी राम मंदिर के लिए दान दिया है। सबसे अधिक दान देने वाले मंदिरों में पटना का महावीर मंदिर टॉप पर आता है। महावीर मंदिर ने अयोध्या राम मंदिर निर्माण में दस करोड़ रुपए का दान दिया। न सिर्फ़ भारत, बल्कि अमेरिका, कनाडा और ब्रिटेन में बैठे राम भक्त अनुयायियों ने भी अलग से आठ करोड़ रुपए का दान दिया है। राम मंदिर में रोज़ाना लाखों लोग दर्शन कर रहे हैं। सोमवार को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद आम लोगों के लिए मंगलवार को खोले गए मंदिर में पहले दिन पाँच लाख लोगों ने दर्शन किए। वहीं बुधवार को भी सुबह से श्रद्धालुओं को सुगम दर्शन करवाने के लिए प्रशासन जुटा रहा। बुधवार को करीबन ढाई लाख से ज़्यादा श्रद्धालुओं ने दर्शन किए। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी अनिल मिश्रा ने बताया के प्राण प्रतिष्ठा के दिन 10 दान काउंटर खोले गए थे। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद भक्तों ने दान काउंटर और ऑनलाइन दान के रूप में तीन दशमलव सत्रह करोड़ रुपए दान दिया है। वैसे रामलला इतने वर्षों बाद भक्तों के बीच विराजमान हुए हैं, ऐसे में भक्त उनके दर्शन के लिए उत्साहित तो होंगे ही। क्या आप भी रामलला के दर्शन करने के लिए उत्साहित हैं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।